देश की सबसे चर्चित IAS अधिकारी tina dabi के घर में किलकारी गूंजी है। tina dabi मां बन गई है। 15 सितंबर को उन्होंने जयपुर के एक अस्पताल में बेटे को जन्म दिया है। साल 2022 में टीना ने 2013 बैच के IAS pradeep gawande से शादी की थी। दोनों ने शादी जयपुर के 5 स्टार होटल में की थी। jaisalmer की जिला अधिकारी टीना 5 जुलाई 2023 से ही मैटरनिटी लीव पर चली गई थी। jaisalmer में ड्यूटी के दौरान tina dabi उस वक्त काफी चर्चा में रही थी, जब वहां pakistan विस्थापित हिंदुओं के अतिक्रमण हटाने और उसके बाद टीना द्वारा उन्हें आशियाने के लिए जमीन का आवंटन किया गया था। इस दौरान एक बुजुर्ग महिला ने टीना को आशीर्वाद दिया था कि उन्हें बेटा पैदा हो। ऐसे में मुस्कुराते हुए टीना ने कहा था कि बेटे की जगह अगर बेटी भी पैदा होगी तो भी चलेगा। लेकिन जब से tina dabi के घर में नन्हे मेहमान ने दस्तक दी है, तब से यह साबित हो गया कि jaisalmer ड्यूटी के दौरान बुजुर्ग महिला का दिया हुआ आशीर्वाद वरदान में बदल गया।
आदमी है।
दिल्ली के लेडी श्री राम कॉलेज की पूर्व छात्रा tina dabi उस समय प्रसिद्ध हो गई जब वह 2015 में IAS परीक्षा में टॉप करने वाली पहली महिला बनी। उन्होंने अपने पहले प्रयास में ही सफलता हासिल कर ली थी और अपने नाम का परचम लहरा दिया था। तभी से लेकर अभी तक tina dabi का नाम काफी सुर्खियों में बना हुआ है। आपको बता दें, टीना के पहले पति का नाम अतहर आमिर खान है। वो भी साल 2015 के IAS topper है। IAS के एग्जाम फर्स्ट रैंक से पास करने के बाद tina dabi को ट्रेनिंग के लिए लाल बहादुर शास्त्री नेशनल प्रशासनिक अकेडमी मसूरी भेजा गया था। ट्रेनिंग के दौरान ही उनकी मुलाकात अतहर आमिर खान से हुई थी, जिसके बाद दोनों एक दूसरे के प्रेम में पड़ गए और कुछ समय बाद ही दोनों ने अपने प्रेम का खुलासा सोशल मीडिया के माध्यम से साल 2017 में कर दिया था। इस खुलासे के एक साल में ही यानी मार्च 2018 के दौरान tina dabi और अतहर आमिर खान ने शादी कर ली थी, लेकिन ये शादी ज्यादा समय तक नहीं चल पाई और दोनों ने आपसी सहमति से अलग होने का फैसला ले लिया था। इसके बाद जयपुर पारिवारिक न्यायालय में अर्जी लगाकर दोनों ने अपनी राहें अलग-अलग कर ली। IAS Athar Aamir Khan से तलाक लेने के बाद tina dabi ने फिर से नई जिंदगी शुरू करने का फैसला लिया और राजस्थान कैडर के IAS pradeep gawande से 22 अप्रैल को साल 2022 में शादी कर ली थी। tina dabi ने उस समय बताया कि कोविड की दूसरी लहर के दौरान मई 2021 में उनकी प्रदीप से मुलाकात हुई। प्रदीप और मैं हेल्थ डिपार्टमेंट में साथ थे। पहले हम दोनों ने एक दूसरे को दोस्त की तरह जाना, पहचाना, फिर एक दूसरे के परिवार को जाना। यह सब करीब एक साल तक चला। इसके बाद हमने शादी करने का फैसला लिया और फिर बाद में शादी कर ली। जहां टीना ने अपनी नई जिंदगी pradeep gawande के साथ शुरू की, तो वही दूसरी ओर अतर आमिर खान ने भी tina dabi से तलाक लेने के बाद अपनी जिंदगी की नई शुरुआत करने का फैसला लिया और कश्मीर की रहने वाली डॉक्टर महरीन काजी से अपने धर्म के रीति रिवाज के अनुसार श्रीनगर में 1 अक्टूबर को शादी कर ली थी। आज दोनों ही अपने अपने जीवन साथी के साथ बहुत खुश है। IAS tina dabi ने अपने काम के दम पर अपनी एक अलग ही पहचान बनाई है। आज देश में उनके नाम को हर कोई जानता है और उनकी प्रशंसा करता है। tina dabi ने साल 2015 के दौरान में IAS में टॉप किया था और अपने नाम का परचम लहराया था और वह आज देश की एक नामी हस्ती बन चुकी है। शुक्रिया।